हेलो दोस्तों, देखिए आज मैं काफ़ी टाइम बाद आपके साथ एक बार फिर से न्यू निफ्टी की intraday strategy, intraday setup आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। जो हम सिखाते हैं अपने कोर्सेज में, पेड कोर्सेज में, वो ही स्ट्रेटजी मैं आज आपके साथ बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपको सिखाने जा रहा हूं। तो इसलिए प्लीज़ आप सीरियसली होकर इसको स्टेप बाय स्टेप कंप्लीट देखना, आधी अधूरी जानकारी मत देखना, क्योंकि इसमें जो मैं आपको बिल्कुल एक सिंपल सेवन रूल बताऊंगा, तो वो रूल सिर्फ आपको फॉलो करने हैं, फिर आपको इसमें 90% से भी ज़्यादा की एक्यूरेसी इसमें आती है। ये मेरी देखिए पर्सनल एक्सपीरियंस से मैंने ये स्ट्रेटजी डेवलप की है, कहीं से कोई कॉपी नहीं है, ये मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस से है, तो मैंने इसको काफ़ी सालों से एक्सपीरियंस किया है, तो वही आज आपके साथ शेयर करूंगा। क्योंकि मैंने देखा है कि आ, मैंने काफ़ी यूट्यूब पर देखा है कि काफ़ी ट्रेडर एनालिस्ट इसको बिल्कुल गलत तरीके से समझाते हैं। कोई कहता है कि जैसे फर्स्ट फाइव मिनट का हाई लो ब्रेक हो जाता है तो उस ओपन के बाद तो उसको हाई लो ब्रेक होता है तो उसको बाई कर दीजिए, सेल कर दीजिए। या कोई पंद्रह मिनट का बताता है कि पंद्रह मिनट का हाई लो ब्रेक हो जाता है तो उसके अकॉर्डिंग बाई या सेल कर दीजिए। बट ये बिल्कुल रॉन्ग है। ये स्ट्रेटजी ऐसे हाई लो ब्रेक होने के बाद बिल्कुल भी आप देखते होंगे कि कोई काम नहीं करती है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको प्रॉपर सेटअप रखना है निफ्टी के लिए intraday strategy. आप इसको bank nifty में भी अप्लाई कर सकते हो। तो आज मैं आपको निफ्टी में स्टेप बाय स्टेप इसको एक्सप्लेन करूंगा, आपको बैक टेस्टिंग भी करके बताऊंगा। तो ये है इसका स्ट्रेटजी का नाम, देखिए Nifty intraday strategy 925। अब इसमें पहले आप सिंपल पहले रूल देख लीजिए और रूल के साथ साथ मैं आपको स्टेप बाय स्टेप आपको समझाऊंगा कि वो रूल कैसे फॉलो करना है। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। मैं यहाँ पर आपके साथ काफ़ी लर्निंग वीडियो शेयर करता रहता हूँ। और रूल नंबर वन है ये Nifty intraday strategy 925 का रूल नंबर वन है कि आप नो नीड टू फॉलो और वॉच डाउ और S S G Nifty. Mostly trader क्या करते हैं कि आप बिगनर ट्रेडर, रिटेलर, मैं देखता हूं कि वो अगर जैसे आज नाइट को आज एस जी निफ्टी five point five hundred point ऊपर है या डाउ हज़ार पॉइंट ऊपर है तो उसको देख के अग्रेसिव हो जाते हैं। उसी के अकॉर्डिंग फिर अपना माइंडसेट बना लेते हैं कि अगर कल एस जी निफ्टी रात को ये 500 पॉइंट ऊपर क्लोज हुआ तो हमारा निफ्टी भी 500 पॉइंट ऊपर ही जाएगा, तो उसी के अकॉर्डिंग ट्रेड बना लेते हैं और वहां पर ट्रैप हो जाते हैं। या फिर कई बार देखते हैं कि एस जी निफ्टी 500 पॉइंट नीचे है तो उसी के अकॉर्डिंग फिर वो सेल कर देते हैं। बट एक्चुअली में ऐसा नहीं होता। तो इसलिए आपको डाउ और एस जी निफ्टी इस स्ट्रेटजी में बिल्कुल फॉलो करने की जरूरत नहीं है। जो हम चार्ट पर आपको शो करेगा, जो आपको बताएंगे स्ट्रेटजी में क्या रूल्स, उसी के अकॉर्डिंग आपको फॉलो करना है। तो सेकंड रूल है set time frame five minute. तो देखिए फाइव मिनट आपने कैसे रखना है।
ये अभी डेली का चार्ट है, यहाँ पर फाइव मिनट पे, ये फाइव मिनट पंद्रह मिनट वन आवर, आपको सिर्फ फाइव मिनट का टाइम फ्रेम सेलेक्ट करना है। तो ये फाइव मिनट का आपने टाइम फ्रेम सेलेक्ट कर दिया, जैसे ये आपको फाइव मिनट का चार्ट दिखाई दे रहा है, ये अलग अलग डेज का। तो अब हम इसमें अगला रूल देखिए, वीडियो थोड़ी सी लॉन्ग हो सकती है बट मैं चाहता हूं कि आपको बिल्कुल प्रॉपर वे में आपको एक्सप्लेन करके बताऊं, सो दैट कोई भी वहां पर आपको मिस गाइडेंस ना हो, कोई भी आपसे कम्युनिकेशन आपको गैप ना मिले। तो रूल नंबर थ्री है कि वेट टिल 9:25, कि आपने 9:25 तक कुछ नहीं करना है, सिर्फ वॉच करना है चार्ट को। 9:25 तक सिर्फ वॉच करना है, कुछ नहीं करना है, आपने बनने देना है, फाइव फाइव मिनट की दो कैंडल बन जाएंगी। और जो 9:20 टू 9:25, रूल नंबर फोर, 9:20 टू 9:25, ये सेकंड कैंडल होगी। तो second candle should be inside bar और कैंडल, मतलब कि ये है कि जो सेकंड कैंडल बनेगी वो इनसाइड कैंडल बननी चाहिए। तो इनसाइड कैंडल मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, जैसे फॉर एग्जांपल ये देखिए, मान लीजिए आपकी ये मैं एक कैंडल बना रहा हूँ यहाँ पर, ये मान लीजिए फर्स्ट कैंडल होगी ओपन, ये गैप अप ओपन हो, हो सकता है या फ्लैट ओपनिंग या फिर कुछ भी गैप डाउन भी हो सकता है। और ये, ये जो फर्स्ट कैंडल बनी है ये रेड ग्रीन कुछ भी हो सकती है, आपने ये नहीं देखना है कि रेड है ग्रीन है। और सेकंड कैंडल जो बन रही है वो साइड कैंडल का मतलब ये है कि ये देखिए ये कैंडल इसने क्या किया, ये इनसाइड कैंडल कैसे बन गई कि जो फर्स्ट कैंडल थी उसी कैंडल के अंदर ये इसका ओपन और लो जो सेकंड कैंडल बनी उसने क्या किया कि फर्स्ट वाली कैंडल का हाई लो बिल्कुल ब्रेक नहीं किया, उसी के अंदर प्राइस मूव किया और वहीं पे इसमें क्लोज हो गया। तो ये होगी यहाँ पर इनसाइड कैंडल का ये एग्जाम्पल। तो हमने यहाँ पर रूल नंबर फोर तक क्रिएट कर लिया। उसके बाद है कि S L F, S L of second candle, मतलब stop loss of second candle risk reward one is to two. तो इसका मतलब क्या है, तो इसका मतलब सिंपल है कि इसका मतलब यहाँ पर आप देखिए कि ये जो सेकंड कैंडल अपनी बनी, अगर, अगर आप सेल करते हो, अभी मैं सेल बताऊंगा कैसे करना है। अगर मान लीजिए यहाँ पे आप सेल करते हो तो ये हमारा स्टॉप लॉस रहेगा इस कैंडल का हाई, और अगर इन केस आपको बाइंग एंट्री मिलती है तो इस कैंडल का आपका ये एसएल, इस कैंडल का लो, लो का आपका एसएल रहेगा। अभी है rule number six, no need to select any indicator. आपको कोई भी सिर्फ प्राइस एक्शन देखना है, कोई इंडिकेटर वहां पे यूज करने की जरूरत नहीं है। और इसको आप एप्लीकेशन कर सकते हो, applicable in gap up, gap down और फ्लैट ओपनिंग, और इसमें एक्यूरेसी रहती है आपकी 90% से ज़्यादा। अभी आपको मैं चार्ट पर इसको बिल्कुल एक्सप्लेन करके बताता हूँ।
तो चार्ट पे देखिए, अभी पूरे आप ध्यान से देखिए, बिल्कुल भी मिस ना करना। यहाँ पर आपने क्या करना है कि यहाँ पर आपने सबसे पहले ये जो फाइव मिनट का आपका आ, ये देखिए हाई और लो बना, ये आपका हाई और लो आपने यहाँ पर मार्क कर लिया। बट जो हमारा रूल था कि यहाँ पर आप देखिए कि second candle should be inside bar candle, तो ये स्ट्रेटजी आपको कब काम करेगी, जब सेकंड कैंडल जो बनेगी वो इनसाइड कैंडल बननी चाहिए। तो ये सेकंड कैंडल यहाँ पर इनसाइड कैंडल नहीं बनी, तो इसलिए इस दिन ये रूल बिल्कुल फॉलो नहीं हुआ। तो अब हम बैक चलते हैं, तो यहाँ पर आप बैक देखोगे इसमें, तो ये देखिए ये फर्स्ट कैंडल, स्क्रीन को थोड़ा बड़ा करके दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए फर्स्ट कैंडल का हाई लो, यहाँ पर आप देखिए ये जो कैंडल बनी है दूसरी वाली, तो ये आपका बिल्कुल यहाँ पर आप देखिए ये इनसाइड कैंडल बनी है, तो इसको बोलते हैं इनसाइड कैंडल। तो ये साइड कैंडल बनी, इसमें आपने एंट्री कैसे लेनी है, ये जो इनसाइड कैंडल का अगर लो ब्रेक हो जाता है, इस लो के नीचे फिर आपको एंट्री लेनी है। यहाँ पर देखिए ये जो यहाँ पे लो हुआ था यहाँ पर, क्योंकि इसलिए देखिए मैं आपको कह रहा था कि वीडियो आपने कंप्लीट देखना है। ये जो लो ब्रेक हुआ, इस लो के नीचे जैसे अठारह जीरो फाइव टू के नीचे आपने यहाँ पर एंट्री करनी है। तो यहाँ पे one side one is to two का मतलब क्या है कि ये स्टॉप लॉस जैसे वन एट जीरो एट टू है, इसमें मतलब एंट्री आपकी हो रही है ये अठारह हजार पचास पर और स्टॉप लॉस है आपका अठारह हजार करीब एट्टी टू का, तो करीब करीब आपका थर्टी पॉइंट का ये स्टॉप लॉस है। तो थर्टी पॉइंट का स्टॉप लॉस है, तो इट मीन्स आपको सिक्सटी पॉइंट यहाँ पर टारगेट आपको, आपको लेके जाना है मार्केट से, तभी आप वहां पे एग्जिट करें या फिर उसके अकॉर्डिंग आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस करते रहना। तो यहाँ पे देखिए ये यहाँ पे आपको कितना पॉइंट, ये वन साइडेड चला गया अठारह हजार दस, तो ऑलमोस्ट ये करीब करीब फोर्टी पॉइंट देख गया। बट उसके बाद भी देखिए ये ट्रेस हुआ यहाँ पर। तो कई बार तो देखिए अगर हम ये एंट्री अगर मिस कर जाते हैं तो आपको ये बताना चाहता हूँ, तो हम यहाँ पर इन केस ये प्राइस द्वारा इस रेंज में आ जाता है जैसे यहाँ पर, तो यहाँ पर भी हम एंट्री जरूर करते हैं, तो क्योंकि उसके बाद जब प्राइस गिरता है तो फिर ये काफी मूव देता है। तो उसके बाद ये देखिए अगर आपने ये, क्योंकि हमारा स्टॉप लॉस क्या था ये वाला, यहाँ पर आप देखिए मैं यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूँ, ये हमारा यहाँ पर ये आपका स्टॉप लॉस था ये वाला पॉइंट, और एंट्री आपकी यहाँ पर है ये आपकी एंट्री पॉइंट था यहाँ पर। तो प्राइस ने देखिए एक बार नीचे गया, दोबारा फिर आपको एंट्री का चांस दिया कि यहाँ पर ये बाइंग साइड में नहीं था, बाइंग यहाँ पर ट्रैप हुए, फिर प्राइस नीचे चला गया और प्राइस नीचे गया सत्रह नौ सौ सत्तर तक। तो करीब करीब यहाँ पर अगर हमने एंट्री की अठारह हज़ार पचास पर, तो ये वन साइडेड देखिए सत्रह हज़ार नौ सौ, तो ऑलमोस्ट ये वन इस टू टू से भी ज़्यादा चला गया। तो ये तो था सिर्फ एक दिन, ये तो था जैसे आ, ये डेट है टेंथ नवंबर, दस नवंबर को। अब थोड़ा और बैक टेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर भी आप देखिए ये आपने हाई मार्क कर लिया और इसमें देखिए ज़्यादा एक्यूरेसी आपकी रहती है, जैसे कभी गैप अप ओपन या गैप डाउन होता है तो उसमें और भी एक्यूरेसी इसमें बढ़ जाती है, क्योंकि वहाँ पर आपको, क्योंकि आपको ट्रैक कराया जाता है कि जो पहले एस एस निफ्टी या डाउ आपको दिखाया जाता है पिछले दिन, कई बार उसके अगेंस्ट ज़्यादातर आपको देखने को मिलता है। तो इसलिए इसमें भी ये देखिए रूल बना, ये फर्स्ट कैंडल, ये सेकंड कैंडल इनसाइड कैंडल बनी और ये थर्ड कैंडल यहाँ पर ये लो ब्रेक हुआ और इसके नीचे हमने एंट्री और हमारा स्टॉप लॉस, ये स्टॉप लॉस हुआ। ये मैं स्टॉप लॉस आपको ये देखिए यहाँ पर ये रेड मार्क कर रहा हूँ, एक बार फिर से ये वाला स्टॉप लॉस कर दिया और ये हमारी, ये आपको एंट्री यहाँ पे सो that आप अच्छे से देख सको। तो ये मैंने यहाँ पर ब्लू कलर कर दिया, ये एंट्री पॉइंट। तो यहाँ पर देखिए प्राइस थोड़ा सा ऊपर गया। यहाँ पर क्या होता है कि मोस्टली ट्रेडर जैसे थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया आपके एंट्री के एंगेज, तो वहीं पर एकदम से एग्जिट कर देते हैं या फिर पेशेंस नहीं रख पाते। तो ये देखिए यहाँ पर आपका ये स्टॉप लॉस है यहाँ पर अठारह दो सौ साठ का और ये एंट्री था अठारह दो सौ तीस के पास, तो ऑलमोस्ट फोर्टी पॉइंट का ये स्टॉप लॉस है। अगर आप ऑप्शन में लोगे थोड़ा सा आप इसको ऑप्शन में भी ले सकते हो, जैसे अठारह दो सौ के पास एंट्री मिल रही है अठारह दो सौ तीस, तो अठारह दो सौ का आप इसमें पुट ऑप्शन बाई कीजिए, बिल्कुल नियर द मनी आपको वहाँ पे कॉल या पुट बाई करना होता है अकॉर्डिंग टू। अगर आपको सेल, अगर आपको लगे कि निफ्टी को सेल करना है तो ऑप्शन में आप लेते हो तो फिर पुट को बाई कीजिए नियर द मनी. और ऐसे अगर बाइंग साइड में एंट्री मिलती तो फिर अगर इसमें देखिए बाइंग साइड के एंट्री मिलती, अगर इसके ऊपर ये ब्रेक करता तो फिर आप इसमें एंट्री यहीं पे ले सकते थे और ये स्टॉप लॉस आपका रहता। देखिए अगर आप हमें यहाँ पर एग्जांपल मिल जाएंगे और भी। तो ये देखिए ये कैसे वन साइड चला गया और इसमें वन इस टू टू नहीं वन इस टू फाइव तक चला गया। तो इस सेटअप का आप कमाल यहाँ पे देखते रहिए। ये और भी था, ये देखिए यहाँ पर सेवन नवंबर को, तो कंटिन्यू देखिए यहाँ पर कंटिन्यू, और देखिए कैसे बड़ा गैप अप ओपन हुआ और उसके बाद ये फिर यहाँ पे देखिए इनसाइड कैंडल बनी, ये आपका स्टॉप लॉस था स्मॉल, उसके बाद वन साइडेड गिरा, फिर ये नीचे चलता गया। तो अभी ये देखिए आप फास्ट फास्ट यहाँ पर देख सकते हैं टेस्टिंग, और ये यहाँ पर भी देखिए थोड़ा सा ऑलमोस्ट फ्लैट ओपनिंग हुई, ये हाई लो यहाँ पे हमने मार्क करी है फर्स्ट कैंडल का, सेकंड कैंडल इनसाइड कैंडल बनी, और ये हमारा स्टॉप लॉस। बट जैसे मैंने आपको बताया कि एंट्री कब करनी है, जब इसमें आप देखिए कि ऐसा नहीं कि ये जो थर्ड कैंडल बनी इसमें, इस थर्ड कैंडल में आप देख रहे हो कि इसमें ये जो सेकंड कैंडल बनी इनसाइड कैंडल का, ये आप देख रहे हो कि, क्योंकि आपको देखिए कुछ चीजें लॉजिक समझना पड़ेगा कि यहाँ पर क्या हुआ, लो इसने कब ब्रेक किया, यहाँ पे आके ब्रेक किया, तो यहाँ पे एंट्री हुई, तो इसमें करीब करीब ये आपका वन इस टू टू नहीं मिला, ऑलमोस्ट अकॉर्डिंग टू एस एल इसमें प्रॉफिट उतना ज़्यादा नहीं मिला, तो ये कहीं आपका यहाँ पर एस एल हिट इसमें हो गया। तो इसमें देखिए आपने अभी ये फोर एंट्री देखी और फोर में से सिर्फ एक एस एल आपको हिट देखने को मिला। और अगर कभी आपको ऐसा लगे तो आप यहाँ पे देखिए ट्रेलिंग स्टॉप लॉस भी रख सकते हो। और एक और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पर बाइंग साइड में भी एंट्री मिली, तो ये देखिए ये मार्केट गैप डाउन हुआ और ये इनसाइड कैंडल बनी, और इसके बाद इसने ये देखिए साइड कैंडल के हाई ऊपर गया और ये अठारह हज़ार बयालीस से लेकर ये वन साइडेड अठारह एक सौ दस तक चला गया। तो करीब करीब स्मॉल एस एल था यहाँ पर, बिल्कुल ये स्मॉल सा एस एल था, और एंट्री मिली थी यहाँ पर करीब अठारह हज़ार तीस पैंतीस के पास और स्टॉप लॉस था अठारह हज़ार अठारह हज़ार आठ के पास, तो थर्टी पॉइंट का स्टॉप लॉस था और ये करीब करीब आपको सिक्सटी पॉइंट से भी ऊपर आपको यहाँ पर टारगेट देखने को मिल गया। तो ऐसे देखिए काफ़ी एग्जाम्पल आप देख सकते हो बैक टेस्ट में। यहाँ पर भी ये देखिए ये सेकेंड नवंबर का, तो ये देखिए पूरा मैंने आपको नवंबर मंथ का ऑलमोस्ट बता दिया, ये अभी लेटेस्ट। और यहाँ पर भी आप देखिए ये इनसाइड कैंडल बनी, यहाँ पर आपको एंट्री करनी है इस लो के नीचे, तो यहाँ पर कहीं एंट्री मिली, ये एंट्री मिली और ये देखिए नीचे। और यहाँ पर भी देखिए ये अक्टूबर के मंथ में, और ये देखिए यहाँ पर ये फर्स्ट का आपने, तो इसलिए आप देखिए कि यूट्यूब पर आपको बताया जाता है कि सिर्फ बस हाई लो ब्रेक हो गया, बट ये देखिए इनसाइड कैंडल का, आप इनसाइड कैंडल का लॉजिक देखिए, क्यों मैं आपको कह रहा हूँ कि इनसाइड कैंडल पर ही स्ट्रेटजी काम करेगी। ऐसा नहीं है कि अगर मान लीजिए ये कैंडल एक ऐसी बनी और दूसरी ऐसी बनी, तीसरी, तो ऐसे आपने मूव आ गया तो वो उस स्ट्रेटजी में ये सेटअप काम नहीं करेगा, उसमें डिफरेंट तरीके से काम करेगा। इनसाइड कैंडल का लॉजिक देखिए ये है कि इस सेकंड जो कैंडल बन रही है वहां पर फाइटिंग हो रही है बायर और सेलर के बीच में, कि वहां पर कौन वहां पर विन करता है, बायर सेलर। तो जैसे हमें कंफर्म हो जाता है कि बायर विन कर रहे हैं सेल कर रहे हैं, तो उसी अकॉर्डिंग यहाँ पर ट्रेड। तो ये देखिए कैसे इसमें मूव आ गया। तो ये स्ट्रेटजी सिर्फ आपने वहीं पे अप्लाई करनी है जहां पर सेकंड कैंडल इनसाइड कैंडल बने। ये देखिए आप यहाँ पर भी देखिए, तो, तो इसको प्लीज आप वहीं पे अप्लाई करें जहां सेकंड कैंडल आपको इनसाइड कैंडल दिखाई दे। तो यहाँ भी प्राइस थोड़ा टाइम लिया और फिर देखिए टारगेट आपका दिया। तो इसको आप जितना मर्जी आप बैक टेस्ट कर सकते हैं, और जब आप इसको फॉरवर्ड टेस्ट भी कीजिए तो एक लोट के साथ ट्राई कीजिए या फिर कुछ दिन आप इसको टेस्ट कीजिए, उसके बाद फिर जब आपको कॉन्फिडेंस आए तभी आप ट्रेड लीजिए। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको स्ट्रेटजी इसमें अच्छे से समझ आ चुकी होगी जो मैंने एक्सप्लेन किया। फिर भी अगर आपको कुछ डाउट है तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हो, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और चैनल को ज़्यादा सब्सक्राइब कर देना। और अगर आपने इसको bank Nifty में अप्लाई करना है तो bank Nifty में पहले बैक टेस्ट देखिए, क्योंकि वहां पर थोड़ा सा मूव एकदम फास्ट ऊपर नीचे ज़्यादा रहता है एज कंपेयर निफ्टी। तो पहले मैं यही सजेस्ट करूंगा कि आप इसको निफ्टी में ही ट्राई कीजिए। तो आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, लाइक कर दीजिए, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर देना। और मेरा फ्री Telegram Channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां पर हम live market में भी आपके साथ काफ़ी लेवल्स को शेयर करते रहते हैं। तो Telegram Channel पर जरूर ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको मिल जाएगा। और हमारी ऐप को भी डाउनलोड कर लीजिए, ऐप के अंदर भी आपको वहाँ पे फ्री कंटेंट मिल जाएंगे। और इसके अलावा आपके कोई सजेशन कोई हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।